देखिए, जब तक किसी काम को किया नहीं जाता तब तक वो काम असंभव लगता है। देखिए, आज है 11 फरवरी का दिन और देखिए आज की वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, आज के जितने भी प्रश्न हैं ये सभी बहुत ही सेलेक्टिव और मोस्ट इंपॉर्टेंट आपकी सभी परीक्षाओं के लिए। तो शुरू से लास्ट तक बने रहिए और आज के वीडियो की PDF को हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जो है आज के वीडियो की PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। और देखिए, जो लोग वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। और देखिए, वार्षिकांक 2022-23 की जो PDF है इसके लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं आप। आज का पहला प्रश्न है कि भारत में पहली बार किस राज्य में लिथियम के भंडार मिले हैं? तो देखिए, हाल ही में जम्मू कश्मीर में लिथियम का भंडार खोजा गया है। देखिए, लिथियम जो है ये एक ऐसा उपयोगी पदार्थ है जिसकी पूरी दुनिया में डिमांड है, ठीक है। और लिथियम से क्या बनाई जाती है? बैटरीज। आप अपने मोबाइल में देखेंगे जो बैटरी लगी होती है उस पर लिखा होगा लिथियम आयन बैटरी, ठीक है। तो देखिए, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के रियासी जिले के सलाल हैमान क्षेत्र में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने बड़ी उपलब्धि हासिल करते हुए पाँच दशमलव नौ मिलियन टन के लिथियम अनुमानित भंडार का पता लगाया है। देखिए, लिथियम का उपयोग ईवी बैटरी के यानी कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स बैटरी के निर्माण में भी मुख्य रूप से किया जा रहा है। यानी कि जितनी भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ रहे हैं, जो कार वगैरह आ रही हैं इलेक्ट्रिक वाली, उनमें जो बैटरी लगी होती है उसको किससे बनाया जाता है? लिथियम से बनाया जाता है। और मोबाइल की बैटरी, मतलब जितनी भी बैटरीज हैं, जितनी भी प्रकार की बैटरीज जो कि बढ़िया ड्यूरेबल होती हैं, सब लिथियम से ही बनाई जा रही हैं, ठीक है। और ये ड्यूरेबल होती है, इसमें चार्ज जो मतलब इस बैटरी को जब आप चार्ज करते हैं तो इसकी कैपेसिटी होल्डिंग की बहुत लंबे समय तक होती है, यानी कि आपकी बैटरी बहुत देर तक, बहुत लंबे समय तक चार्ज रहती है, ठीक है। तो लिथियम का भारत में मिलना एक बहुत बड़ी खुशी की बात है। याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले के सलाल हैमान क्षेत्र में, देखिए प्लेस आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि एग्जैक्ट प्लेस पूछा जाएगा, क्योंकि लिथियम का इतना बड़ा भंडार मिला भारत में, ये बहुत ही खुशी की बात है, ठीक है। और एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी बन जाता है। तो जम्मू कश्मीर के रियासी ज़िले के सलाल हैमान क्षेत्र में याद रखिएगा लिथियम का बहुत बड़ा भंडार मिला है, लगभग पाँच दशमलव नौ मिलियन टन यहाँ पर लिथियम होने का जो है संभावना जताया गया है। और दूसरा प्रश्न कि हाल ही में फाइजर इंडिया ने किसे अपना नया मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ नियुक्त किया? तो देखिए, जो फाइजर इंडिया, देखिए फाइजर जो है ये एक अमेरिकन फार्मा कंपनी है और इसकी जो इंडिया की ब्रांच है इसको फाइजर इंडिया नाम दिया गया है। और फाइजर इंडिया ने अभी हाल ही में मीनाक्षी नेवतिया को अपना नया मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ नियुक्त किया है। और देखिए, इनकी नियुक्ति 3 अप्रैल 2023 से प्रभावी होगी और ये अगले पाँच सालों तक जो है इस पद पर बनी रहेंगी। तो सरल शब्दों में याद रख लीजिए कि अगले पाँच सालों के लिए मीनाक्षी नेवतिया को फाइजर इंडिया का नया मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ नियुक्त किया गया है। देखिए, जो मीनाक्षी नेवतिया हैं ये इससे पहले स्ट्राइकर इंडिया के उपाध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में काम कर रही थी, लेकिन अब ये यहाँ पे पद त्यागेंगी और 3 अप्रैल से जो है ये फाइजर इंडिया की नई एमडी और सीईओ बन जाएगी कौन? मीनाक्षी नेवतिया। याद रखिएगा फाइजर जो है ये एक अमेरिकन फार्मा कंपनी है, ठीक है। और तीसरा कि Uttar Pradesh global investor summit 2023 का जो आयोजन है ये किस शहर में किया जा रहा है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको नोट कर लीजिएगा कि उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में Uttar Pradesh global investor summit 2023 का आयोजन किया गया हाल ही में। और इस इन्वेस्टर समिट 2023 का उद्घाटन पीएम मोदी ने किया और इस उद्घाटन समारोह में पीएम मोदी ने ग्लोबल ट्रेड शो का भी उद्घाटन किया, साथ ही इन्होंने इन्वेस्ट यूपी 2.0 का भी शुभारंभ किया। और देखिए इस इन्वेस्टर समिट की थीम थी उत्तर प्रदेश नए भारत का विकास इंजन। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश नए भारत का विकास इंजन जो है ये इसकी थीम थी। अंग्रेजी में ये थीम थी Uttar Pradesh new India's growth engine, note कर लीजिएगा इसको। और प्लेस याद रखिएगा कि लखनऊ में Uttar Pradesh global investor summit 2023 का आयोजन किया गया था। चौथा है कि किस देश ने ऊर्जा संकट पर देश में आपदा की स्थिति यानी कि स्टेट ऑफ डिजास्टर की घोषणा की है? तो देखिए अभी हाल ही में दक्षिण अफ्रीका ने जो है ऊर्जा संकट पर देश में आपदा की स्थिति की घोषणा की है। देखिए दक्षिण अफ्रीका के जो राष्ट्रपति हैं इनका नाम है सिरिल रामाफोसा। इन्होंने अभी हाल ही में दक्षिण अफ्रीका की गंभीर बिजली की कमी पर राष्ट्रीय आपदा की स्थिति की घोषणा कर दी। देखिए दक्षिण अफ्रीका जो है यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम मैंने बता दिया है, सिरिल रामाफोसा नाम इनका है। और दक्षिण अफ्रीका की जनसंख्या कितनी है? 5.94 करोड़, याद रखिएगा इसको। पांचवा की हाल ही में जारी ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, ये 2021 ही है, ठीक है, इस रिपोर्ट का नाम ही यही है। याद रखिएगा ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 जो है इसमें भारत की रैंक कितनी है? दसवीं है। देखिए हाल ही में जारी ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत की समग्र क्यूआई प्रणाली रैंकिंग जो है ये टॉप टेन में जो है दसवें स्थान पर बनी हुई है। और देखिए खास बतौर जो भारतीय गुणवत्ता परिषद यानी कि क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया है, इसके तहत आने वाली भारत की राष्ट्रीय प्रत्यायन प्रणाली को जी क्यू आई आई यानी कि जो आपका ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स था इसमें पांचवा स्थान मिला है। देखिए जो आपका ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स है इसके तहत गुणवत्तापूर्ण बुनियादी ढांचे के आधार पर दुनिया में एक सौ चौरासी देशों की सूची तैयार की गई है और इन एक सौ चौरासी देशों के बीच में भारत दसवें स्थान पर है। देखिए जो ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स है तो ये देशों के क्यूआई की तुलना के आधार पर उसकी प्रगति की जो प्रगति का जो मूल्यांकन करता है। तो फिलहाल ये सारी कहानी याद रखिएगा, लेकिन जो सबसे खास बात कि ग्लोबल क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स 2021 में भारत को दसवें स्थान पर रखा गया, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और छठवां की हाल ही में इसरो ने S S L V D two rocket से कितने सैटेलाइट को लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित किया?
तो देखिए अभी हाल ही में इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने जो है S S L V D two rocket से जो है टोटल तीन लो अर्थ ऑर्बिट में सैटेलाइट्स को जो है स्थापित किया है। और ये तीन सैटेलाइट्स कौन कौन के हैं, इनके नाम आपको रटने पड़ेंगे और ये एग्जाम में पूछे भी जाएंगे क्योंकि इनमें एक विदेशी सैटेलाइट भी है, ठीक है। तो आइए जानते हैं कौन कौन से सैटेलाइट को अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। देखिए जो भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है इसने अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि S S L V D two के दूसरे संस्करण को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। देखिए इसरो ने इस लॉन्च व्हीकल से तीन सैटेलाइट को अंतरिक्ष में स्थापित किया है, जिनमें इसरो का satellite E O S zero seven शामिल था और चेन्नई के स्पेस स्टार्टअप स्पेस किड्स की सैटेलाइट आज़ादी सेट टू को जो है इसमें मतलब इसको इसको भी लॉन्च किया गया था। और जो तीसरा सैटेलाइट है ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक विदेशी सैटेलाइट है और ये अमेरिका का सैटेलाइट था जिसका नाम था जानस वन, ठीक है। तो अभी हाल ही में तीन सैटेलाइट्स को याद रखिएगा, इसरो ने S S L V D two rocket से लॉन्च किया था। और ये लॉन्चिंग कहाँ से हुई थी ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये लॉन्चिंग हुई थी आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से। देखिए जो आपका एस एस एल वी यानी कि small satellite launch vehicle D two था, तो ये रॉकेट जो है ये लॉन्च ऑन डिमांड के आधार पर लो अर्थ ऑर्बिट में 500 किलोग्राम तक के सैटेलाइट को स्थापित कर सकता है। इसको नोट कर लीजिएगा। और तीनों सैटेलाइट के नाम याद रखिएगा। तीन सैटेलाइट में पहला था इसरो का E O S zero seven, दूसरा था स्पेस किड्स का जो है सैटेलाइट जिसका नाम आज़ादी सेट टू था, और तीसरा था जानस वन जो कि एक अमेरिकी सैटेलाइट था, ठीक है। सातवां की हाल ही में गूगल ने किस मलयालम एक्ट्रेस की 120वीं जयंती पर एक डूडल के माध्यम से श्रद्धांजलि दी? तो देखिए ये मलयालम एक्ट्रेस आपकी थी पी के रोजी। देखिए मलयालम सिनेमा में पहली महिला लीड एक्ट्रेस पी के रोजी का जन्म वर्ष 1903 में तिरुवनंतपुरम के राजम्मा में हुआ था और पी के रोजी दलित ईसाई समुदाय से थी। तो याद रखिएगा पी के रोजी जो है ये एक मलयालम एक्ट्रेस थी। मलयालम देखिए ये केरल भाषा में बोली, केरल में बोली जाती है, केरल में बोली जाने वाली सर्वाधिक लोकप्रिय भाषा है मलयालम। तो मलयालम एक्ट्रेस पी के रोजी को अभी हाल ही में श्रद्धांजलि दी गूगल ने एक डूडल बनाकर, ठीक है। और आठवां की हाल ही में किसने दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग का उद्घाटन किया? तो देखिए भारत के केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने अभी हाल ही में दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग का उद्घाटन किया है। देखिए ये जो आपका एकीकृत चिकित्सा विभाग है यानी कि इंटीग्रेटिव मेडिसिन विभाग है, ये नागरिकों को बेहतर सेवा प्रदान करने के लिए चिकित्सा की पारंपरिक और आधुनिक प्रणाली के बीच सहयोग को आगे बढ़ाएगा और ये केंद्र आयुर्वेद और आधुनिक चिकित्सा दोनों का उपयोग कर मरीजों का इलाज करेंगे। और नवा की सबसे तेज 450 विकेट लेने वाले दुनिया के दूसरे गेंदबाज कौन बन गए? तो देखिए एक भारतीय खिलाड़ी रविचंद्रन अश्विन है जिनको आर अश्विन के नाम से भी जाना जाता है।
तो अश्विन जो है ये दुनिया के दूसरे सबसे तेज़ 450 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं। और देखिए जो आर अश्विन है, इन्होंने अभी हाल ही में ये उपलब्धि ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ नागपुर टेस्ट में अपने पहले विकेट लेने के साथ ही हासिल कर लिया और इन्होंने 89वें टेस्ट में ये आंकड़ा छुआ, यानी कि इन्होंने अपने नवासीवें मैच में अपना 450वां विकेट जो है अभी हाल ही में पूरा किया नागपुर टेस्ट के दौरान। और देखिए एक खास बात और, यहाँ पे मैंने बताया आपको कि दुनिया के दूसरे गेंदबाज जिन्होंने 450 विकेट लिए, ठीक है, सबसे तेज़ी से, तो इनसे पहले जो पहले थे ये कौन है? देखिए इनसे तेज सिर्फ श्रीलंका के मुथैया मुरलीधरन ने 450 विकेट लिए थे और मुथैया मुरलीधरन ने 80 मैचों में ये आंकड़ा उपलब्धि हासिल की थी। तो 80 मैचों में 450 विकेट किसने लिया था? मुथैया मुरलीधरन ने। और इनकी तुलना में नवासीवें मैच में जो है 450 विकेट किसने पूरा किया है? रविचंद्रन अश्विन ने। तो देखिए क्रिकेट के सभी रिकॉर्ड्स को नोट करते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्रिकेट, क्योंकि लोकप्रिय खेलों में से एक है दुनिया के, और इसीलिए क्रिकेट से जुड़ा जो भी करंट अफेयर है ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। दसवां की हाल ही में सैमसंग रिसर्च यूनिट ने India semiconductor R and D को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ में साझेदारी की है? तो देखिए जो सैमसंग रिसर्च यूनिट है इसने India semiconductor R and D को बढ़ावा देने के लिए Indian Institute of Science Bengaluru के साथ साझेदारी की है। देखिए सैमसंग सेमीकंडक्टर इंडिया रिसर्च ने ऑन चिप इलेक्ट्रोस्टैटिक रिचार्ज संरक्षण के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास को बढ़ावा देने के लिए भारतीय विज्ञान संस्थान के साथ एक नई साझेदारी की घोषणा की है। देखिए सैमसंग इंडिया ने घोषणा की कि वो बेंगलुरु में अपने सैमसंग सेमीकंडक्टर इंडिया रिसर्च सहित अपने अनुसंधान एवं विकास संस्थानों के लिए लगभग 1000 इंजीनियरों को नियुक्त करेगा। तो इसको नोट कर लीजिएगा। लेकिन जो सबसे खास बात कि जो आपका सैमसंग रिसर्च यूनिट है इसने India semiconductor research and development को बढ़ावा देने के लिए अभी हाल ही में Indian Institute of Science Bengaluru के साथ में समझौता किया है, ठीक है। देखिए समझौता किन दो संस्थानों के, देशों के या फिर किन दोनों मतलब दो ऑर्गेनाइजेशन के बीच में हो रहा है, ये इंपॉर्टेंट होता है। तो इसको नोट करते रहिए जितने भी समझौते हो रहे हैं मैं डेली जो बताता हूँ। और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। तो पहले प्रश्न का जवाब दीजिए, भारत का पहला ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट कहाँ खोला गया बताइए। और आपको बताना है कि हाल ही में किस स्थान पर काला घोड़ा कला महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया। और आपको बताना है कि डिजिटल पेमेंट उत्सव किस मंत्रालय द्वारा शुरू की गई एक पहल है। और अगला प्रश्न आपके लिए कि इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 30 साल की उम्र के बाद डेब्यू करने वाले पहले क्रिकेटर कौन बन गए? इसका आंसर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्रिकेट से जुड़ा प्रश्न है, नहीं पता है तो कल का वीडियो देख के रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। और पांचवा प्रश्न आपके लिए, किस देश की सरकार ने 18 वर्ष और उससे अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की पांचवी खुराक देने की घोषणा की है बताइए।
और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के सही उत्तरों की। देखिए, हाल ही में गूगल ने जो है बार्ड नाम का एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित चैटबॉट लॉन्च किया है और तुर्की और सीरिया में हाल ही में आए भूकंप के कारण भारत द्वारा चलाए जा रहे अभियान को ऑपरेशन दोस्त नाम दिया गया है। और देखिए, हाल ही में पेट्रोलियम योजना और विश्लेषण प्रकोष्ठ ने डेटा और अनुसंधान के क्षेत्र में सहयोग के लिए अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के साथ एक आशय पत्र पर हस्ताक्षर किया है। और देखिए, एनटीपीसी लगातार छठवें वर्ष एटीडी बेस्ट अवार्ड 2023 इसने जीता है। और अभी हाल ही में जो है के सत्यनारायण राजू को जो है केनरा बैंक का नया मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ अपॉइंट किया गया है। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।